Good evening all of you. कैसे हो आप सब लोग? आज दोस्तों हम क्वेश्चन से डिस्कशन नहीं करेंगे, आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में क्वेश्चन करेंगे, drilling type. Okay sorry, question नहीं करेंगे, मतलब टोटल थ्योरी जानेंगे, क्योंकि बहुत बार इस टॉपिक से सवाल पूछ चुका है। तो चलिए दोस्तों, ये आपके लिए नया है, Geology में कोई इस टॉपिक को बहुत ही कम ही ध्यान देते हैं, लेकिन आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि यहाँ पे आपका मतलब कि अगर ये टॉपिक ही आज पढ़ लेंगे तो डेफिनेटली आने वाले समय पे सभी ड्रिलिंग टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं आप कर ही पाओगे। ओके, क्योंकि आपको भी पता है कि हमारा Geology जितना भी है माइनिंग रिलेटेड, हम इन माइनिंग इन्वेस्टिगेशन जो भी करते हैं और ड्रिलिंग के ऊपर सर्वे के लिए भी हम ड्रिलिंग करते हैं। ओके, सभी के लिए हम ड्रिलिंग करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट ड्रिलिंग जो मेथोडोलॉजी है, डिफरेंट मतलब कि टाइप और टाइम पे यूज होता है। हमारा जितना भी ड्रिलिंग हमारा मेथोडोलॉजी है ना, डिफरेंट डिफरेंट मतलब रॉक के ऊपर different different style of drilling हम अप्लाई करते हैं। तो आज के वीडियो देखने के बाद आपको पता लग जाएगा। ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा क्योंकि मैं माइनिंग Geology आपको पढ़ाना नहीं चाहता हूँ यहाँ पे। ओके, Geology के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना भी आपके लिए मतलब कि इजी जो क्वेश्चन बेसिक से सवाल पूछते हैं ड्रिलिंग से, वो आ, आसानी से आप कैसे कर पाओगे उसी से ही मैं आपको बता दूंगा। ओके, और आज के टॉपिक करने के बाद एक मतलब कि कोई भी ड्रिलिंग वाला जो प्रॉब्लम है ना, कोई भी मिस नहीं होगा। ओके, तो चलिए आज हम किसके बारे में डिस्कशन करेंगे, ड्रिलिंग के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। ओके, तो generally geology point of view से आपको याद रखना है, ड्रिलिंग चार टाइप के होते हैं। मेन जो ड्रिलिंग हम करते हैं, पहला जो ड्रिलिंग होता है उसको हम क्या बोलते हैं, precaution drilling. Precaution drilling. Okay, पहला जो ड्रिलिंग होता है ना, प्रिकॉशन, उसको ड्रिलिंग बोलते हैं। आपको पता होगा प्रिकॉशन ड्रिलिंग में क्या होता है बेटा, आ, मतलब कि आपका माइनिंग मेथोडोलॉजी पे हम क्या करते हैं कि कहीं पे भी हम वेल ड्रिल करते हैं। ओके, बोरवेल ड्रिल करते हैं, बोरवेल। ओके, आपको पता है कि वहाँ पे मैनुअली बहुत कुछ होता है। यहाँ पे आपका तीन एक ट्राइपॉड होता है, ट्राइपॉड से आप यहाँ पे एक रस्सी से एक पुली बांध के दोस्तों नीचे आप प्रेशर करते रहते हो। ओके, जितना प्रेशर करोगे उतना नीचे तक जाएगा। तो ये वाले मतलब कि अप टू 25 मीटर डेप्थ तक, ओके, अप टू 25 मीटर डेप्थ तक आप इस तरह के ड्रिलिंग को कर सकते हो। इसको हम क्या बोलते हैं, प्रिकॉशन ड्रिलिंग हम बोलते हैं। ओके, प्रिकॉशन ड्रिलिंग जो होते हैं ना, दो टाइप के होते हैं, down the hole method, precaution जो ड्रिलिंग होता है डाउन दी होल मेथड, और उसके बाद दूसरा है हमारा top hammer drilling method.
ओके, दो मैं क्या आपको बताया, ड्रिलिंग। ड्रिलिंग क्या है कि एक होल आपको बनाना है। ड्रिलिंग का मतलब क्या है, आपको मैं डेफिनेशन यहाँ पे बताना चाहूंगा। Drilling is a production of cylindrical hole of specific diameter in work pieces using drill machine. Okay, मतलब कि ये तो आपको कहीं पे भी आप होल बना रहे हो, किसके लिए, माइनिंग Geology के लिए। आपको कहीं पे भी सरफेस सैंपल कलेक्शन करना है, उसी के लिए आप अर्थ के सरफेस के नीचे ड्रिल होल कर रहे हो। आप मतलब कि ऑयल एक्सट्रैक्शन के लिए आप ड्रिलिंग कर रहे हो। तो डिफरेंट डिफरेंट पर्पज होता है हमारा ड्रिलिंग का। तो इसमें क्या होता है कि जनरली हम चार टाइप के ड्रिलिंग मेथड हम यूज करते हैं। ओके, क्या क्या, पहला जो ड्रिलिंग मेथड है हमारा क्या है, प्रिकॉशन, प्रिकॉशन ड्रिलिंग मेथड। इसमें क्या होता है कि आप जैसे कि बोरवेल करते हो, जहां पे मतलब कि मैनुअली आप करते हो, छोटा छोटा डेप्थ होता है। ओके, अप टू कितना, 25 मीटर, 25 मीटर फुट में नहीं बताया, तो 25 मीटर लो कॉस्ट होता है, ये बहुत ही लो कॉस्ट। इसमें क्या होता है बेटा कि आपका यहाँ पे एक ट्राइपॉड लगा रहता है, ये देख सकते हो। इस पे आप पुली के द्वारा एक रस्सी के साथ आप नीचे एक मतलब कि आपका जो ड्रिलिंग मशीन अंदर तक, अ, डालते हो। यहाँ पे है आपका कटिंग टूल, जितना आप ऊपर से प्रेशर दोगे ये कट उतना ही करेगा, मैनुअली ये सब करता है। ये प-, पहले चाइना में हम यूज करते थे और अभी अभी India पे भी बहुत ही लो कॉस्ट पे आपका ड्रिलिंग हो जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक केबल होता है, ओके, अ, रोप होता है, और ये दो टाइप होते हैं, आपको बता चुका हूँ अभी। Down the, down the hole method, मतलब कि आपका एक यहाँ पे नीचे एक हमर होता है। ओके, नीचे आपका एक हमर होता है, ये दोस्तों, अ, प्रेशर करता रहता है, तो यहाँ पे कट होता रहता है डाउन दी होल मेथड पे। ओके, दूसरा क्या है, टॉप हमर मेथड। दूसरा क्या है आपका, टॉप हमर मेथड। ड्रिलिंग पे टॉप हमर मतलब कि आपका जो हमर रहता है टॉप पे रहता है, वहां पे आप प्रेशर करोगे आपका बेटा ड्रिलिंग होता जाएगा। ओके, इसको हम बोलते हैं, अ, प्रिकॉशन ड्रिलिंग। यहाँ पे लो डेप्थ पे आपका जितना हो सकता है ड्रिलिंग वहां पे हो सकता है, जैसे कि बोरवेल, ट्यूबवेल, आप इसी तरीके से ड्रिल कर सकते हो। ये बहुत ही मैनुअली होता है। ओके, नेक्स्ट हम आते हैं चूर्ण ड्रिलिंग। क्या है churn, C H U R N, churn drilling. Churn drilling क्या होता है, ये एक लार्ज ड्रिल होता है। ओके, ये क्या है कि एक लार्ज ड्रिल होता है जहां पे बहुत बड़े-बड़े मशीन यूज होते हैं। ये मैनमेड इतना नहीं होता, ये लार्ज ड्रिलिंग होता है सॉफ्ट कार्बोनेट रॉक पे, जितना भी हो सकता है कार्बोनेट कोल बियरिंग मटेरियल होता है सॉफ्ट रॉक पे आप ये सब ड्रिलिंग कर सकते हो। मतलब कि इसका जो डायमीटर होता है ना बहुत ही बड़ा होता है, बट ये स्लो प्रोसेस है, बहुत ही स्लो प्रोसेस है। और जैसे कि डेप्थ आपको बता दूं कि 10 से 50 मीटर तक आपका यहाँ पे डायमीटर मिल जाएगा। ओके, इसको हम क्या बोलते हैं, चूर्ण ड्रिलिंग। आपको पहले वाला क्या बताया था, प्रिकॉशन ड्रिलिंग, ड्रिलिंग अभी जो बता रहा हूँ चूर्ण ड्रिलिंग। या, याद रखना ये मेनली कार्बोनेशियस रॉक पे, सेडिमेंट्री रॉक पे जनरली हम इसको इस्तेमाल करते हैं। बहुत ही लार्ज मशीन होता है। ओके, ड्रिलिंग प्रोसेस इसका बहुत ही स्लो होता है। ओके, बट आपको India पे बता दूं, आप क्राटोनिक एनवायरनमेंट में ड्रिल करोगे। India में आपको क्या है कि क्राटोनिक एनवायरनमेंट में ड्रिलिंग करना है। तो जब क्राटोनिक एनवायरनमेंट में ड्रिल करोगे तो क्राटोनिक रॉक क्या होता है, बहुत ही हार्ड रॉक होता है। सब जगह तो आपको छोटा छोटा सेडिमेंट मतलब कि वाटर के लिए ड्रिलिंग नहीं करोगे ना, कभी कभी माइनिंग के लिए, कभी कभी सर्वे के लिए, तो डिफरेंट पर्पज हमारे होते हैं ड्रिलिंग का। तो उन सभी पर्पज के लिए हमें ड्रिलिंग करना है। जब हार्ड रॉक आएगा तो हमें क्या करना है, हार्ड रॉक पे हम ड्रिलिंग बहुत ही मतलब कि डायमंड ड्रिलिंग करते हैं। ओके, हार्ड रॉक पे हम जो ड्रिलिंग करते हैं ना, डायमंड ड्रिलिंग, उसका जो मतलब नीचे जो मशीनरी होता है डायमंड, डायमंड क्या होता है, बहुत ही हार्डेस्ट होता है। तो इसके साथ अगर हम मतलब कि अंदर तक ड्रिल करेंगे तो जितना भी Geological पर्पज होता है हमारा हो जाएगा। ओके, हार्ड रॉक पे ये जनरली होता है सैम्पलिंग के लिए। जैसे कि हम सैम्पलिंग करेंगे, सैम्पलिंग जब करते हैं, सैम्पलिंग जब बेटा हम करेंगे तो एक एरिया होता है, एक रॉक के अंदर ही करेंगे, जो मे बी ग्रानिटिक हो सकता है उसके अंदर, जो कि बहुत ही यूनिफॉर्म रॉक होता है। जब वो रॉक बेटा हमारा बहुत ही यूनिफॉर्म है तो बहुत ही हार्ड एंड मासिव होगा, तो उसको ड्रिल करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, डायमंड ड्रिलिंग। ओके, याद रखना हार्ड रॉक के लिए क्या यूज करते हैं हम, डायमंड ड्रिलिंग। बट इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये जो डायमंड होता है और इसमें जो मशीनरी कॉस्ट होता है बहुत ही कॉस्ट, इसका मतलब Geological पर्पज का जो डायमंड ड्रिलिंग होता है ना, बहुत ही कॉस्ट होता है। एक सैंपल के लिए हमें करोड़ों लग जाता है, तो इतना तो हम पैसा दे नहीं सकते, हमारा गवर्नमेंट के पास इतना नहीं है हर टाइम। ओके, तो हमें क्या करना पड़ता है, एक रोटरी ड्रिलिंग होता है, एक होता है आपका रोटरी ड्रिलिंग। ओके, अभी स्टील को मतलब बहुत ही स्ट्रोंग, बहुत ही एक हार्ड स्टील को हम यहाँ पे यूज करते हैं। ओके, रोटेशन होता है, बहुत ही एक हार्ड स्टील होता है। ओके, ये आपका मतलब कि हो गया आपका मशीन, नीचे आपका एक हार्ड स्टील होता है, वो क्लॉकवाइज रोटेट करता है। ओके, वो क्या होता है कि क्लॉकवाइज उसका रोटेशन होता है। क्लॉकवाइज रोटेशन के वजह से वो बहुत ही मतलब वहां पे डायमंड नहीं लगा होता है। वहां पे क्या होता है कि मतलब कि बिना डायमंड का, इसीलिए वो मतलब कि बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में आपका ड्रिलिंग का काम जो होता है हो जाता है, जितना भी हो सकता है, मतलब hard rock, okay, soft rock, किसी भी एरिया पे आप रोटरी ड्रिलिंग को सबसे ज्यादा अभी हमारा प्रीफर हो रहा है। ओके, रोटरी ड्रिलिंग मतलब कि ये क्लॉकवाइज ड्रिलिंग होता है, मतलब रोटेट करता रहता है और नीचे धकेलता जाता, जाता है। और यहाँ पे आपका जो स्टील का रोप मतलब रोड लगा हुआ होता है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। मेनली हम सैम्पलिंग पर्पज के लिए ओके इसको यूज करते हैं। बहुत ही ये fast and cheaper than diamond drilling होता है। ओके, सो हम रोटरी ड्रिलिंग को बहुत ही हार्ड रॉक पे हम यूज करते हैं। ओके, ये तीन चार टाइप का मेन ड्रिलिंग और भी बहुत सारे हैं, बट Geology में Geological जो सैंपल होता है ना, हमें चूर्ण ड्रिलिंग से आपका कार्बोनेसियस सैंपल मिल जाएगा। ओके, डायमंड ड्रिलिंग हो गया और रोटरी ड्रिलिंग हो गया, इसमें हमें क्या कोई भी हार्ड रॉक, मासिव रॉक, इनका सैंपल आपको मिल जाएगा। ओके, और क्या होता है कि जो हमारा प्रिकॉशन ड्रिलिंग होता है मैनुअली छोटा छोटा 25 मीटर डेप्थ तक, 25 मीटर डेप्थ तक आपका प्रिकॉशन ड्रिलिंग होता है। डाउन टू होल मेथड एक होता है, टॉप हैमर मेथड एक ही है। ओके, वो मैनुअली होता है। प्रिकॉशन ड्रिलिंग, ड्रिलिंग क्या होता है कि एक मैनुअली ड्रिलिंग होता है। और सबसे अब हम जियोलॉजिकली जो पर्पज होते हैं, हम हार्ड रॉक पे ड्रिलिंग करेंगे तो हमें रोटरी Drilling Methodology अपनाना होगा, जो कि बहुत ही छोटा, बहुत ही सिंपल और बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है और faster result than diamond drilling. Okay, churn drilling कहाँ पे यूज करेंगे हम? चूर्ण ड्रिलिंग हम यूज करेंगे जहां पे कार्बोनेशियस सॉफ्ट सेडिमेंट रॉक आपको देखने को मिल जाएगा। तो यही चार Drilling Methodology को आपको याद करना होगा हर time. Okay, generally question rotary drilling से आता रहता है। बीएचयू का क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली बहुत बार रोटरी ड्रिलिंग के बारे में वहां पे आपको मिल जाएगा सवाल। Okay, thank you all of you guys, आज के लिए इतना ही।